हम उन्हें अभ्यासों को करमसा करेंगे आए सबसे पहले हम चालन क्रिया गर्दन का अभ्यास करेंगे गर्दन का अभ्यास में स्वास लेते वे पीछे के और जाएंगे स्वास छोड़ते वे आगे के और जुकेंगे मैं एक बार करके दिखाऊंगा उसके बाद आप मेरे पीछे करेंगे मेरे साथ अभ्यास करेंगे स्वास लेते वे पीछे स्वास छोड़ते वे आगे के ओर अपने चिन अपने छाती से लगा लेंगे गर्दन का अगला भ्यास ताएं और जुकना और फिर बाएं और स्वास छोड़ते वे पाले ताएं और जुकेंगे सेंटर में आएंगे फिर स्वांस छोड़ते वे बाएं और चलिए एक अभ्यास करेंगे मेरे साथ गर्दन का तिर्षा अभ्यास है स्वांस छोड़ते वे दाएं और जाएंगे स्वांस लेते वे सेंटर में आएंगे फिर स्वांस छोड़ते वे बाएं और अपने कंदे के ब्रावर में देखेंगे सभी लोग एक अभ्यास करेंगे मेरे साथ गर्दन का तिस्रा भ्यास है अपने गर्दन को घड़े की सुई की दिशा में गुमाने हैं पहले राइट साइट से पिन लेप साइट से इनको सर्वाइकल है आवी को नहीं दाएंगे अपने गर्दन को चलिए एक अभ्यास करेंगे मेरे साथ पहले राइट साइट से गर्दन की दिशा में दूसरा अभ्यास विप्रित दिशा में गर्दन के एक्सरसाइट से आपके सरी का रक्त संचार बढ़ते हैं सर्वाइकल हाइराइट के लिए बहुत जादिक लाबदायक है अगला भ्यास धड़ के लिए करेंगे अपने पंजो को गेर से दो खोट की दुली पे खोल दीजे और मैं एक राउंड करके लिखाता हूं उसके बाद आप करेंगे दोनों हाँ थेली अपने कंदे के ब्रावर मैं एक बार करूँगा उसके बाद आप लोग मेरे पीछे करेंगे स्वाफ छोड़ते वे पीछे को जाने है अब सभी लोग एक साथ करेंगे जिनको सिर्फ डेस्क है मासिक धर्म की जो है वो नहीं करेंगे बाद किसा भी लोग कर सकते हैं ये का प्यास और करेंगे इसका वापस आए इसकरम में अगला भ्यास भुटनों का चालन करिया दोनों हाथों को अपने कंदे के ब्रावर में ले लेंगे स्वाथ छोड़ते वे नीचे चेर कोज मैं एक बार आपको करके दिखाता हैं फिर आप करेंगे चले सभी लोग एक साथ करेंगे दोनों हाथे आपके कंदे के ब्रावर में होंगे द्रिश्टे सामने और स्वाथ छोड़ते वे नीचे को चेर कोज मैं जाएं दो अभ्यास और करेंगे इसका हाथ बीचे अब हम योगासन को बढ़ते हैं खड़े होने में सबसे पहला भ्यास आशनों में है तारासन मैं एवर करके दिखाता हूं आपको दोनों हाथ सामने इंटलोग शरीर को उपर खीचेंगे और स्वास लेते वे अपने पंजे के उठाते वे और द्रिश्टी सामने करेंगे तारासन हाथ सामने इंटलोग कीजिए हाथों को पूरे शरीर को उपर दो खीच देंगे अब स्वास भरते वे अपने पंजे को राज आई है और दस सेकेंड रोक के रखेंगे वान टो थ्री खोर पाइफ सिक्स शेवन एट नाइन टेन पड़े एड़ी आएंग वापस और तिरहां तोस्वें इससे आपके मेरू रण सर्मतिस्वी समाज साम के लिए आप दायक है है हाइट के लिए वह अध्यास है अगला भ्यास है ब्रिक शासन पहले मैं एक बार करके दिखांगा उसके बाद आप लोग करेंगे ब्रिक शासन पहले मैं करेंगे जिनको अर्थ्राइटिस की समस्ते अधिक है वह इस अभ्यास को नहीं करेंगे चले पहले राइट साड से अभ्यास करेंगे और द्रिष्टी सामने आपके बाइलेंस के लिए अभ्यास होता अच्छा है व्रिक शासन इसका दुसरा अभ्यास करेंगे बाइलेंपर से मन के एकागरता के लिए आप इस अभ्यास करते विए मेडिटेशन और ध्यान को बढ़ा सकते हैं योगासन में तिसरा क्रम है पाध हस्तासन एक बर मैपले करके दिखाता हूं आपको मैं करके दिखा रहा हूं उसके बाद आप करेंगे जिनको बैक में प्रोब्लम है वह इस अभ्यास को नहीं करेंगे आगे जुखने वाले आपक दिखाता हैं यहां के अपने सरी को खीज लेजिये जितना खीज सकते हैं और स्वास छोडते वे आगे जितना आप अपने अराम कर सकते हैं उतना रिल्लैक्स हो के और हथेली अपने जमें से लगा लेंगे और दस सेकेंड रोकेंगे इसे वान 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 वापस आएंगे पाद हस्तासन का जो बिप्रितासन है काउंटर पोई अर्ध चक्रासन दोनों हथेले को अपने कमर के पेछे एक बाद देख लिजे हुझे